हेलो डियर इंजीनियर्स, कैसे हैं आप लोग? So dear students, first March 2022 को JEE मेंस का नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है। ये आप देख सकते हैं, एनटीए ने ये नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया है फर्स्ट मार्च को। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे important points about this notification and किस तरह से आप इस नोटि इस एप्लीकेशन को फिल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारे इस वीडियो को। ये आप देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन, इस नोटिफिकेशन के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी मैं अभी आपको शॉर्ट में बताने वाला हूं। ये देखिए आप, दो सेशन है यहाँ पर, और देखिए यहाँ पर ये जो रेड कलर से लिखा है ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यहाँ पर आपको बहुत ध्यान से आपके application form को फिल करना है। कोई भी करेक्शन अगर आपने एक बार सबमिट कर दिया फॉर्म तो कोई भी करेक्शन आपको परमिट नहीं है। तो मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि अगर मान लो आपके धर्मेंद्र प्रधान जी जो कि हमारे एजुकेशन मिनिस्टर ऑफ इंडिया हैं, उनका बेटा भी अगर अभी कोई गलती कर दे फॉर्म भरते हुए तो फिर वो भी उसको करेक्ट नहीं कर पाएगा, है ना, अगर उसने एक बार सबमिट कर दिया फॉर्म। तो आपको बहुत ध्यान से फॉर्म को फिल करना है, एक एक पॉइंट को बहुत ध्यान से लिखना है। चलिए अब ये जितना भी नोटिफिकेशन हमने देखा इसको समराइज कर देते हैं, इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। तो देखिए application form फिल करने के लिए सबसे पहले आपको ये जो लिंक दे रखी है यहाँ पर J E main dot N T A dot N I C dot in, इसको ओपन कर लेना है। अब देखिए ये यहाँ पर public notice for JEE mains 2022 Hindi, जो अभी हमने नोटिफिकेशन देखा था वो इंग्लिश का देखा था, वन पेज का, और ये रहा आपका इंग्लिश का नोटिफिकेशन। तो जिस भी लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हैं आप उस लैंग्वेज में आपके नोटिफिकेशन को यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर हम थोड़ा सा नीचे जाएंगे और ये आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन फॉर JEE मेंस 2022, इसको आप कर देंगे क्लिक। तो देखिए ये जब आप क्लिक करेंगे तो आपको ये पॉपअप विंडो ओपन होगा। तो इसमें आपको करना है ओके क्लिक और बढ़ जाना है आगे। तो देखिए अब ये पेज ओपन हो जाएगा आपका। तो इस पेज में ये जो राइट साइड है, इस राइट साइड में तो जो रजिस्टर्ड कर चुके हैं कैंडिडेट्स उनके लिए है। तो अभी आपको लेफ्ट साइड वाले कॉलम पे देखना है, ओके। तो यहाँ पर आपको देखना है तो क्या-क्या स्टेप्स हैं। सबसे पहले हम ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे, then हम फिल करेंगे online application form, then application fee जो भी होगा हम उसको फिल कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो न्यू रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ है, ओके, ये जो न्यू रजिस्ट्रेशन लिखा है आप इसको क्लिक कर देंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो पेज ओपन हुआ है इसमें जैसा भी मैंने आपको बताया था तीन स्टेप है overall, registration, application form filling, then आपका फ़ी पेमेंट। ओके, तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर आपको ये जो डाउनलोड इंफॉर्मेशन बुलेटिन है, ओके, तो आपको इसको डाउनलोड कर लेना है और इसको अच्छे से पढ़ना है। तो देखिए ये रहा आपके सामने इंफॉर्मेशन बुलेटिन। अब ये जो इंफॉर्मेशन बुलेटिन है ये अराउंड 115 पेजेस का है, है ना। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा एक बार आप इसको ओवरव्यू कर लेना, बट इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या-क्या हैं उसको अभी मैं डिस्कस करता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं इस ब्रोशर में जो भी आपको एब्रीविएशंस मिल रहे हैं वो कौन-कौन से हैं उनका यहाँ पर डिटेल दे रखा है। इसके बाद देख सकते हैं कि बुलेटिन में किस पेज पर क्या डिटेल्स हैं उसका भी एक शॉर्ट में ओवरव्यू देख लेते हैं। ये आप देख सकते हैं। अब देखिए जैसा अभी आप देख चुके हैं कि दो सेशन में यहाँ पर आपका JEE मेंस होगा, April and May, but currently जो विंडो ओपन है वो सिर्फ किसकी ओपन है, वो ओपन है सिर्फ अप्रैल सेशन के लिए। ओके, और इसके लिए आप जो फॉर्म भर सकते हैं वो आपका फर्स्ट मार्च से thirty first March up to five P M तक भर सकते हैं। Then अगर पेमेंट की बात करें तो आप थर्टी फर्स्ट मार्च को इलेवन थर्टी को मैक्सिमम नाइट में इस टाइम तक आप क्या कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं। बट I request कि आप पहले ही आ, सारा कुछ आपका application form and fee payment सभी पहले से करके रखें। मैक्सिमम आप फिफ्टींथ ऑफ मार्च तक अपना फॉर्म फिल करने की कोशिश करें। अब इसके बाद देखिए काफ़ी बच्चों को टेंशन रहता है कि उनको उनका कौन सा सिटी ऑफ एग्जामिनेशन मिलेगा। तो देखिए फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में आपको ये आपका डिक्लेयर हो जाएगा कि आपका कौन सा सिटी है। ओके, इसका इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। और इसके बाद में आपका सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल में, फर्स्ट वीक में तो आपको सिटी पता चल जाएगा और सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल 2022 में आपको आपका जो एडमिट कार्ड है ये आप डाउनलोड कर सकते हैं। और डाउनलोड कहाँ से कर सकते हैं, एनटीए की वेबसाइट से। इसके बाद में देख सकते हैं डेट ऑफ एग्जामिनेशन, तो सिक्सटीन्थ टू ट्वेंटी फर्स्ट मतलब 16, 17, 18, 19, 20 एंड 21। और ये जो पेपर होंगे आपके ये दो शिफ्ट में होंगे। ओके, फर्स्ट शिफ्ट आपका होगा नाइन टू ट्वेल्व मॉर्निंग में, then आपका आफ्टरनून शिफ्ट होगा थ्री टू सिक्स। ओके, ये जो मैंने बताया अभी ये बी टेक के लिए या फिर बीई के लिए एंड बी आर्क के लिए है। और अगर बी प्लानिंग की बात करें तो बी प्लानिंग आपका जो टाइम है वो सिर्फ आफ्टरनून है, वो आपका थ्री टू सिक्स पी एम है।
इसके बाद में देखते हैं सेकंड सेशन ओके जो आपका अभी फ़र्स्ट है अप्रैल then आपका मई में जो एग्जाम होगा ओके तो सेकंड सेशन जो कि मई में कंडक्ट होगा, इसके लिए आपके ऑनलाइन सबमिशन कब से स्टार्ट हो जाएँगे? एट्थ ऑफ़ अप्रैल 2022 से स्टार्ट हो जाएगा और कब तक चलेगा ये? थर्ड ऑफ़ मे तक चलेगा। और जैसे अभी हम लोगों ने देखा थर्टी फ़र्स्ट मार्च 5 पीएम तक, उसी तरह से यहाँ पर भी 5 पीएम तक ये अलाउड होगा। अब अगर हम देखें पेमेंट की बात तो पेमेंट आपका मई सेशन के लिए third May up to 11:30 PM means night तक आप क्या कर सकते हैं, पेमेंट को कर सकते हैं। बट फ़िलहाल ये विंडो अभी ओपन नहीं है। अभी कौन सा ओपन है? सिर्फ़ अप्रैल वाला। तो चलिए सेकंड सेशन के लिए अभी बहुत ज़्यादा हम डिस्कस नहीं करेंगे। इसके बाद में आप देख सकते हैं कि ड्यूरेशन जो है एग्जामिनेशन का वो थ्री आवर्स है फॉर बीई बी टेक हो या फिर हो बी आर्किटेक्चर या फिर हो बी प्लानिंग। बट अगर कोई student B architecture and B planning दोनों के लिए दे रहा है तो उसको टाइम मिलेगा three hours thirty minutes. But I hope कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो होंगे बीई बी टेक के, तो आपके लिए टाइम है थ्री आवर्स। Then आप इसके लिए रिस्पेक्टिवली देख सकते हैं, आपके दो शिफ्ट में मॉर्निंग एंड आफ्टरनून शिफ्ट में पेपर होगा और यहाँ पर उनके रिस्पेक्टिव टाइमिंग्स दे रखे हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर कि फ़ी आपको कितना पे करना है, तो अकॉर्डिंग टू your category आप यहाँ पर देख सकते हैं फ़ी पेमेंट के डिटेल्स। अब इसके बाद देखिए जो आप फीस भरेंगे वो कौन-कौन से मोड में आप भर सकते हैं, तो सिर्फ ऑनलाइन भर सकते हैं। क्या-क्या हो सकता है ऑप्शन आपका, नेट बैंकिंग हो सकता है, क्रेडिट कार्ड से भर सकते हैं, डेबिट कार्ड, यूपीआई और पेटीएम सर्विसेज। ओके, और इसके अलावा आपको प्रोसेसिंग चार्जेस एंड जीएसटी भी पे करना पड़ेगा। इसके बाद आप देख सकते हैं second point, candidates can apply for JEE Main through online mode only. And कहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, तो ये अभी मैंने आपको वेबसाइट भी बताया था, इस लिंक पर आप क्या कर सकते हैं, इसको फिल कर सकते हैं। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं यहाँ पर, इनको आप देखिए। जब आप फॉर्म भर रहे हैं तो आपके पास में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए या फिर किसी स्कैंड फॉर्म में किस तरह से आपको रखना है। तो देखिए scanned images of candidates photograph होना चाहिए, signature and category certificate. Okay, तो कैटेगरी सर्टिफिकेट जिसके लिए भी एप्लीकेबल हो आप। Then आप अगर पीडब्ल्यूडी हैं तो भी आप यहाँ पर आपके स्कैन कॉपीज ऑफ सर्टिफिकेट रखेंगे। ओके, ठीक है, PWD means person with disability. चलिए अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं फोटोग्राफ से रिलेटेड। तो देखिए रिसेंट फोटोग्राफ होना चाहिए आपका, ओके, और ये कलर भी हो सकता है या फिर ब्लैक एंड व्हाइट भी हो सकता है, बट I will suggest कि आप कलर्ड फोटोग्राफ ही क्लिक करिए। और यहाँ पर लिखा हुआ है विथ 80% फेस ओके, तो 80 परसेंट फेस का मतलब क्या हो गया कि आपके फोटोग्राफ में आपका नेक भी दिखेगा, आपका शोल्डर भी दिखेगा, चेस्ट भी दिख सकता है। तो जो आपका फेस है, ओके, फेस का मतलब आपका पूरे हेयर्स तक का, मतलब जो आपका हेड है वहाँ तक का जो लुक आएगा वो 80 परसेंट कवर करना चाहिए ओवरऑल एरिया में। और यहाँ पर जो बैकग्राउंड है आपका, वो बैकग्राउंड कैसा होना चाहिए, वो वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। एंड यहाँ पर आपको मास्क नहीं लगाना है। एंड I know कि कुछ स्टूडेंट्स होंगे जिनके पुराने फोटोग्राफ्स होंगे वो उसको फोटोशॉप करेंगे, तो प्लीज़ ऐसा मत करिए, जाइए फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़ में मैक्सिमम हंड्रेड रुपीज़ तक आपके फ़ोटो क्लिक हो जाएँगे और इसी बहाने आपके कुछ मेमोरीज, मेमोरेबल फोटोग्राफ भी आ जाएगा, है ना। तो इतना कंजूसी नहीं करना है, जाइए और स्टूडियो में जाके बहुत अच्छा सुंदर सा एकदम नहा धो के तैयार होके अपना फ़ोटो क्लिक करवाइए। और जितना भी आपको टैलेंट अपना दिखाना है, ओके, आपके फोटोशॉप का, ठीक है, वो आप दिखाइए यहाँ पर साइज़ रिड्यूस करने में, ठीक है। तो जब साइज़ आप रिड्यूस करेंगे तो स्कैंड फोटोग्राफ जो आप स्टूडियो से ऑलरेडी क्लिक हो चुका है उसका सॉफ्ट कॉपी को आपको रिड्यूस कर देना है in between 10 kilobyte and 200 kilobyte. वहीं पर अगर हम स्कैंड सिग्नेचर की बात करें तो scanned signature should be between 4 kilobyte to 30 kilobyte, इस रेंज में आपको रखना पड़ेगा। और ये जो मैंने अभी आपको बोला फोटोग्राफ के लिए एंड सिग्नेचर के लिए, तो इनका जो स्कैन कॉपी होगा ये आपका जेपीजी या फिर जेपीईजी फॉर्मेट में होगा। वहीं पर अगर हम कैटेगरी सर्टिफिकेट की बात करें तो S C, S T, O B C, E W S कोई सा भी हो, आपको ये रखना है पीडीएफ के फॉर्म में बिटवीन 15 किलोबाइट टू 300 किलोबाइट। अब देखिए, फोटोग्राफ अपना ही लगाना है, अपने दोस्तों का नहीं लगाना है, किसी बॉलीवुड स्टार का नहीं लगाना है, किसी पॉलिटिशियन का नहीं लगाना है, अदरवाइज आपका फॉर्म क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर fifth point, candidates shall ensure that the information entered by them in their respective online application form is correct. तो ये अगेन एंड अगेन रिपीट हो रहा है ये पॉइंट, तो आपको याद रखना है कि बहुत अच्छे से आपको सारे इंफॉर्मेशंस को फिल करना है। इसके बाद अगर सिक्स्थ पॉइंट की बात करें तो देखिए आपको ईमेल एड्रेस और आपका मोबाइल नंबर, ओके, ये बहुत ध्यान से फिल करना है। और आप मान के चलिए कि ये जो आपका ईमेल एड्रेस है ये काफ़ी जगह आपका काम आने वाला है। सो ऑलमोस्ट अब आप बार-बार तो अपने ईमेल आईडी को चेंज करेंगे नहीं इन फ्यूचर, या फिर अपने फ़ोन नंबर्स को, तो लाइफ टाइम के लिए एक तरीके से अब आप जो इन्फॉर्मेशन डाल रहे हैं ये लाइफ टाइम आपका ईमेल आईडी भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो अगर एक अच्छा सा डोमेन नेम आपका नहीं हो तो प्लीज़ अपने एक नए ईमेल आईडी को आप क्रिएट करिए अच्छे से डोमेन नेम के लिए, जो कि मोस्ट प्रोबेबली आप लाइफ टाइम शायद अब यूज़ कर रहे होंगे।
अब देखिए सेवंथ पॉइंट को देखते हैं। Information provided by the candidates in their respective online application form, जैसे कि कौन-कौन से information, name of the candidate, contact detail, address detail, category, PWD status, ये सारी चीज़ें जो है, education, qualification details, date of birth, choice of examination cities, ये फाइनल आपके कंसिडर किए जाएँगे। मतलब अगर आपने इनको जो भी इसके बारे में इंफॉर्मेशन डाल दिया वो आपका फाइनल माना जाएगा। तो आगे आप सपोज काउंसलिंग में जाते हैं तो वहाँ पर भी आपके कोई भी चेंजेस कंसिडर नहीं किए जाएँगे, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि बहुत ध्यान से ये सारे इंफॉर्मेशन आपको फिल करना है, because in future आपका सपोज आप सिलेक्ट भी हो जाते हैं और अगर इनमें से कोई डिटेल्स आपके गलत पाए जाते हैं at the time of counselling या फिर कॉलेज एडमिशन के टाइम पर, तो आपको हो सकता है कि वहाँ से एंट्री करने से रोक दिया जाए। अब देखिए पॉइंट नंबर टेन, देखिए अभी मैंने आपको बोला था कि आपका ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर, इसको बहुत आप सोच समझ के भरें, अच्छे से आपको क्रिएट करना है ईमेल आईडी को। तो इन्होंने भी यही बोला है कि यहाँ पर आपका जो फ्यूचर में कोई भी कम्युनिकेशन एनटीए अगर आपसे करना चाहता है तो वो आपको आइदर बाय एसएमएस या फिर ईमेल आईडी पर आपको कम्युनिकेट करेंगे। तो आप यहाँ पर आपके ऐसे ईमेल आईडी या फिर ऐसे फ़ोन नंबर को वहाँ पर फिल करें जो कि एक्टिवेटेड रहे, आप उसको चेक करते रहते हो, ऐसे ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर्स को आप वहाँ पर एंटर करिए और कोशिश करिए कि आपका खुद का सेल्फ ओन्ड फ़ोन नंबर हो, सेल्फ ओन्ड ईमेल आईडी हो, सो that कोई भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप मिस ना करें इन फ्यूचर। इसके अलावा आ, आपको ये जो एप्लीकेशन का नेम है संदेश, इसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं ताकि आपको सपोज मोबाइल या फिर ईमेल आईडी पर कोई इन्फॉर्मेशन आपको रिसीव ना हो तो इन केस आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं संदेश एप्लीकेशन पर। अब देखिए ये जो रोमन नंबर में फिफ्थ पॉइंट लिखा है कि आपका जो भी एग्जाम सिटी का चॉइस आपको वहाँ पर जब आप फिल करेंगे फॉर्म तो वहाँ पर वो किस पर बेस्ड होगा, तो वो बेस्ड होगा परमानेंट एड्रेस आपने क्या डाला है और वहाँ पर करस्पॉन्डेंस एड्रेस आपने कौन सा डाला है। ओके, मतलब वहाँ पर कौन सा आपने सिटी आपके परमानेंट या फिर करस्पॉन्डेंस एड्रेस में डाला है जब आप ऑनलाइन application form फिल कर रहे हैं। इसके बाद में ये जो सिक्स्थ पॉइंट है तो इसमें क्या बोला है कि आपको जब आप फिल कर रहे हैं तो आपके ईमेल एड्रेस और आपके मोबाइल नंबर को आपको अच्छे से फिल कर, आप अच्छे से उसका एंट्री डालना है और ये जो email address and mobile numbers हैं इसके थ्रू एक ही एप्लीकेशन आप रजिस्टर कर सकते हैं। ओके, मल्टीपल आपके application form फिल नहीं कर सकते हैं by the same mobile number and email address. Okay, इसीलिए आपको बहुत ध्यान से फिल करना है, नहीं तो अगर आपकी गलती होती है और फिर से आप भरते हैं तो फिर आपको एक नया ईमेल एड्रेस बनाना पड़ेगा, फिर आपको एक नया फ़ोन नंबर डालना पड़ेगा। सो बेटर है आप एक बार भरें फॉर्म और बहुत ध्यान से ही आप उसको फिल कर दें।
अब देखिए आपको यहाँ पर ब्रीफ एडवाइजरी है रिगार्डिंग कोविड 19 पेंडेमिक। ओके, क्या क्या आपको गाइडलाइंस के अकॉर्डिंगली जब आप एग्जाम देने जाएँगे तो वहाँ पर क्या क्या आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ओके, तो एक बार देख लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट क्या है यहाँ पर, आपको एडमिट कार्ड जो रहेगा वो ले जा सकते हैं आप, ले जाना ही पड़ेगा विथ सेल्फ डिक्लेरेशन। ओके, जिसको हम अंडरटेकिंग बोल रहे हैं, और ये डाउनलोड कर सकते हो आप from the NTA website. Okay, एक ए फोर साइज का आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। देन सेकेंड पॉइंट क्या है, सिंपल ट्रांसपेरेंट बॉल पेन ले जा, ले जाना है आपको, ठीक है। देन एडिशनल फोटोग्राफ ले जाना है to be pasted on the attendance sheet. Okay, वहाँ पर जब आप जाएँगे तो आपको वहाँ पर पेस्ट करना पड़ेगा। देन आपका पर्सनल हैंड सैनिटाइजर 50 एम एल का आप ले जा सकते हैं ट्रांसपेरेंट बॉटल में। ओके, देन आपका शुगर टैबलेट्स या फिर फ्रूट्स आप ले जा सकते हैं, जैसे banana, apple, orange, in case of candidate is diabetic. तो जब आप अभी फॉर्म फिल करेंगे तो फॉर्म फिल करते हुए भी आपको वहाँ पर पूछा जाएगा whether you are diabetic और नॉट. सो इस डिटेल को क्यों पूछा जा रहा है, I hope अब आपको इस पॉइंट से क्लियर हो जाएगा। अब देखिए, इतना, अ, काफ़ी बार रिपीट मैं कर चुका हूँ, काफ़ी बार इस बुलेटिन में भी लिखा हुआ है, मेंशन किया हुआ है कि आपको बहुत ध्यान से सारे इन्फॉर्मेशन फिल करना है। स्टिल अगर कोई कैंडिडेट गलती करता है, और जो कि यूजुअली होता भी है कि कुछ कैंडिडेट्स गलती कर देते हैं, तो किसी भी तरह से आपका किसी भी सर्कमस्टेंसेस में एनटीए आपके चेंजेस को कंसिडर नहीं करेगा। ओके, चाहे आप वहाँ पर पोस्ट करें, चाहे आप फैक्स करें, चाहे आप व्हाट्सएप करें, चाहे उनको ईमेल कर दें या फिर हाथ से लिख दें कि sir please please please, but कुछ भी नहीं होने वाला है। चलिए अब देखते हैं third point. Candidates are not allowed to carry instruments, geometry or pencil box, handbag, purse, any kind of paper, stationery, textual, uh, material, printed or written material. E-tables, तो ये सारी चीज़ें आप देख लीजिए, आप ले जा नहीं सकते हैं आपके एग्जामिनेशन सेंटर पर। और अगर आप ले जाते हैं तो आप पर चार्ज लग जाएगा अनफेयर मीन्स का, यूएफएम का। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, फोर्थ पॉइंट, कि जब आप आपका application form फिल कर देंगे तो आपको जो भी कंफर्मेशन पेज आता है, या फिर आपका जब एडमिट कार्ड आ जाएगा, या फिर आपका स्कोर कार्ड आ जाएगा, है ना, JEE मेन 2022 का, तो ये आफ्टर थर्टीएथ जून ऑफ 2022 आपको वेबसाइट पर अवेलेबल नहीं होगा। ओके, तो आपको रिक्वेस्ट की गई है कि आप इसको संभाल के रखिए, डाउनलोड करके रखिए। अब देखिए यहाँ पर ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, the JEE main will be conducted in two phase या टू सेशंस, ठीक है, दो सेशन में होगा, अप्रैल एंड मई। और यहाँ पर इसके कुछ सब पॉइंट्स हैं, तो कौन-कौन से हैं देखिए। सबसे पहला, This will give two opportunities, आपको दो अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। अब सपोज आपका एक सेशन अच्छा नहीं जाता है तो आप दूसरे में अच्छा स्कोर कर सकते हैं और जो भी दोनों में बेस्ट होगा उसका स्कोर कंसिडर किया जाएगा। तो in the first attempt if the students will get a first hand experience of taking an examination and will know their mistakes, ठीक है, आप चाहें तो आप फर्स्ट अटेम्प्ट भी देंगे तो आपकी कोई गलतियाँ अगर आपसे होती हैं तो आप सेकंड अटेम्प्ट में उसको इंप्रूव कर सकते हैं, जैसा भी मैंने आपको बोला। ओके, इससे आपका क्या फायदा होगा, आपका एक साल सपोज आप ड्रॉप लेते हैं वो आपका बच सकता है। सपोज आप एक अटेम्प्ट देते हैं तो फिर आपको लगेगा कि आपका दूसरा अटेम्प्ट क्या हो गया है, मिस, तो आप फिर नेक्स्ट ईयर पर जाएँगे ना, तो आपका एक साल बच सकता है। सो बेटर है आप ट्राई करिए, आपके दोनों ही आपके अटेम्प्ट आप दे दें। इसके बाद यहाँ पर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप देखें। अगर आपने किसी भी कारण से, किसी भी कारण से आप कोई अटेम्प्ट को मिस कर देते हैं, ओके, तो इन that case आप अपने दूसरे अटेम्प्ट का फायदा उठा सकते हैं। ओके, और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि वो रीज़न आपका ये भी हो सकता है कि आपका कोई बोर्ड एग्जामिनेशन हो। ओके, ऑब्वियसली जो सीबीएसई के बोर्ड एग्जामिनेशन है वो तो क्लैश करेंगे नहीं JEE के एग्जाम से, बट हो सकता है कि स्टेट बोर्ड के एग्जाम्स क्लैश कर सकते हो। ओके, पॉसिबिलिटी है। तो अगर ऐसा होता भी है तो फिर आपका वहाँ पर दूसरा अटेम्प्ट जो है आपका वो काम आ सकता है। सो बेटर है कि आप अप्रैल और मई दोनों के ही आपके अटेम्प्ट्स को अप्लाई करिए। ओके, इसके बाद में क्या बोला है हमसे, इसके बाद में क्या बोल रहा है नेक्स्ट पॉइंट में कि अगर आप दोनों अटेम्प्ट करते हैं तो जो भी आपका बेस्ट स्कोर होगा उसको ही वहाँ पर कंसीडर किया जाएगा इन मेरिट लिस्ट। अब देखिए इसके बाद में क्या बोला है कि जो आपका सेशन वन है वो 16 टू 21 अप्रैल है, then आपका सेशन टू 24 टू 29 मई है। तो ये ऐसा रखने का जो कोशिश है एनटीए की, वो क्या कोशिश है कि आपका जो बोर्ड एग्जामिनेशन है उससे कोई भी क्लैश ना हो। सो ये वो कोशिश करेंगे कि आपके पेपर्स के साथ में क्लैश ना हो, बट पॉसिबिलिटी ये भी है कि वहाँ पर क्लैश हो सकता है। बट स्टिल मोस्ट प्रोबेबली आप मान के चलिए कि उनका जो आप जो भी स्टेट आपका डाल रहे हैं अकॉर्डिंग टू that आपको डेट आ जाएगा। जब आपका एडमिट कार्ड आएगा तो जो आपको डेट मिलेगा वो मोस्ट प्रोबेबली अकॉर्डिंग टू जो भी आपके स्टेट बोर्ड के एग्जामिनेशन है उसके अकॉर्डिंगली आ जाएँगे। चलिए अब देखते हैं पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन। तो देखिए ये जो मैं बता रहा हूँ ये है for BE BTech in CBT mode, computer based test. Okay, तो यहाँ पर हम देखें अगर तो पीसीएम, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स तीनों में ही दो सेक्शन आपको मिलने वाले हैं, section A and section B. Okay, section A में तीनों में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स में 20 क्वेश्चंस हैं, सेक्शन बी में 10 क्वेश्चंस ईच हैं। ओके, मतलब आपको टोटल कितने क्वेश्चन आएँगे, 90 क्वेश्चंस आएँगे एग्जाम में। अब सेक्शन बी की अगर हम बात करें तो सेक्शन बी आपका इंटीजर टाइप वहाँ पर आंसर होंगे। ओके, मतलब आपका जो भी न्यूमेरिकल आंसर आ रहा है उसको आप राउंड ऑफ करेंगे नियरेस्ट इंटीजर पे।
ओके, तो नियरेस्ट इंटीजर पे आपको राउंड ऑफ करना है और ये जो 10 क्वेश्चन है तीनों सेक्शन में, तो इनमें से सिर्फ 5 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। You have to attempt only 5 questions. Okay, कोई भी 5 क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर लेंगे तो सेक्शन अगर हम देखें ए तो 20 क्वेश्चन, सेक्शन बी में 5 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। सेक्शन ए आपका मल्टीपल चॉइस वाला रहेगा, ऑब्जेक्टिव रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर सेक्शन, जैसे सब्जेक्ट वाइज बात करें तो फिजिक्स में आपको 25 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है, ओके, केमिस्ट्री में 25 और मैथमेटिक्स में भी आपको 25 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है। और इनके मार्क्स अगर देखें तो 100 मार्क्स फॉर ईच सब्जेक्ट आपको मिलने वाले हैं। तो मैक्सिमम मार्क्स कितने हो जाएँगे, 300। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखना है कि जो सेक्शन ए हो या हो सेक्शन बी, दोनों में ही आपको नेगेटिव मार्किंग अप्लाइड है। ओके, मतलब दोनों में आपको नेगेटिव मार्किंग रहेगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं मार्किंग स्कीम। तो मार्किंग स्कीम में आपको 4 मार्क्स मिलने वाले हैं करेक्ट आंसर के और नेगेटिव 1 मिलेगा इनकरेक्ट आंसर का। चलिए अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है मेथड ऑफ रिजॉल्विंग टाइज। मान लेते हैं कि दो स्टूडेंट के स्कोर सेम आ गए, ठीक है, तब क्या होगा? तो देखिए इस समय जब आपका ऐसा सिचुएशन आता है कि दो स्टूडेंट्स के सेम स्कोर आ जाएँ तो प्रायोरिटी वाइज यहाँ पर दे रखा है, मतलब 1 से लेकर 9 पॉइंट है, तो इस ऑर्डर में वो लोग चेक करेंगे। ओके, सपोज फर्स्ट पॉइंट से ही आपका डिफरेंस आ जाता है दो कैंडिडेट्स के बीच में, तो बाकी पॉइंट्स को चेक नहीं किया जाएगा। सपोज फर्स्ट पॉइंट आपका क्लैश हो गया है दोनों स्टूडेंट का, फिर सेकंड पॉइंट पे आएँगे, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, ऐसे आते जाएँगे। तो डिटेल में देखते हैं क्या है ये सारे पॉइंट्स। देखिए फर्स्ट पॉइंट क्या बोल रहे हैं, NTA score in mathematics. Okay, मतलब अगर दो स्टूडेंट्स के मैथमेटिक्स स्कोर कंपेयर करेंगे आप, ठीक है, अगर पहले आपका ओवरऑल स्कोर इक्वल था तब आपने क्या करा, दोनों स्टूडेंट के मैथमेटिक्स के स्कोर को कंपेयर करा, तो जिसके भी ज्यादा स्कोर होंगे उसको हायर रैंक मिल जाएगी, ठीक है। बट मान लेते हैं कि फर्स्ट पॉइंट पे क्लैश हो गया, दोनों के मैथमेटिक्स स्कोर क्या है, दोनों के मैथमेटिक्स स्कोर सेम है। फिर हम देखेंगे, हम मतलब एनटीए देखेगा सेकंड पॉइंट को, तो एनटीए अब क्या देखेगा, फिजिक्स का स्कोर देखेगा, तो फिजिक्स का स्कोर जिसका ज्यादा होगा उसको हायर रैंक मिल जाएगा। बट अगर यहाँ पर भी इक्वल हो जाए तब केमिस्ट्री का स्कोर चेक किया जाएगा, ठीक है। तो ऑर्डर क्या हो गया, सब्जेक्ट वाइज पहले मैथमेटिक्स देखा जाएगा, फिर फिजिक्स, फिर केमिस्ट्री। मान लेते हैं ये तीनों भी दोनों स्टूडेंट्स के क्या आ गए, इक्वल आ गए। इन that case अब आएँगे वो फोर्थ पॉइंट को चेक करने। अब फोर्थ पॉइंट थोड़ा सा समझना पड़ेगा। देखिए जब आप ओवरऑल आपके नंबर सपोज सेम आ रहे हैं, ठीक है, तो अब आप क्या, मतलब एनटीए अब क्या देखेगा, रेशो निकालेगा। और रेशो किसका निकालेगा, क्वेश्चंस जो कि स्टूडेंट ने अटेम्प्ट करे हैं और करेक्ट हैं या फिर इनकरेक्ट हैं उसके अकॉर्डिंगली, है ना। तो क्वेश्चंस जो कि अटेम्प्ट करा है Okay, questions attempted incorrect, ये न्यूमरेटर में लिखना है। ओके, और डिनोमिनेटर में क्या लिखना है कि करेक्ट आंसर्स कितने दिए हैं, ठीक है, करेक्ट आंसर्स कितने हैं, ये जो रेशो है ये चेक किया जाएगा, ठीक है, फोर्थ पॉइंट में। तो जिसका भी ये वैल्यू आएगा लेस, ओके, क्योंकि उसने जो, जिसका वैल्यू लेस आएगा उसका मतलब क्या हुआ, उसने करेक्ट आंसर ज्यादा दिए हैं और तुक्के कम लगाए हैं, गैस वर्क कम किया है, तो ऐसे स्टूडेंट को हायर प्रायोरिटी दे दी जाएगी, हायर रैंक दे दी जाएगी। ओके, तो ये जो चेक करेंगे एनटीए वाले फोर्थ पॉइंट में, ये सारे सब्जेक्ट के लिए, मतलब ओवरऑल पेपर में देखा जाएगा कि ये रेशो क्या आ रहा है, ठीक है। अब मान लेते हैं कि फोर्थ पॉइंट भी दोनों स्टूडेंट का क्या हो गया, क्लैश हो गया, इक्वल आ गया, तब देखा जाएगा फिफ्थ पॉइंट। अब फिफ्थ पॉइंट में क्या बोला है, इसी तरह से आपको रेशो निकाला जाएगा, बट अब सब्जेक्ट मैथमेटिक्स के लिए ये कैलकुलेट किया जाएगा। मान लेते हैं कि ये भी इक्वल आ गया, तब क्या किया जाएगा, तब आया जाएगा सिक्स्थ पॉइंट पर। सिक्स्थ पॉइंट में फिर से ये रेशो चेक किया जाएगा और अब सब्जेक्ट फिजिक्स के लिए चेक किया जाएगा। ओके, मान लेते हैं अभी फिर से इक्वल आ गया, ठीक है। अब इसके बाद में केमिस्ट्री के लिए चेक किया जाएगा, ठीक है। मान लेते हैं यहाँ तक भी सब कुछ सेम हो गया, वैसे इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम है, ठीक है, ऐसा शायद ही होगा कि इतने आप अगर सेवन पॉइंट्स तक चेक करेंगे तो कौन दोनों स्टूडेंट्स के बीच में कोई भी डिफरेंस ना आए, बट एक हाइपोथेटिकल हम मान लेते हैं कि यहाँ तक सब कुछ दोनों स्टूडेंट का सेम आ गया है, ठीक है। तो फिर एट्थ पॉइंट देखा जाएगा। अब एट्थ पॉइंट क्या है, ओल्डर इन एज, मतलब जो स्टूडेंट ज़्यादा एज में ज़्यादा है, ओके, उसको प्रायोरिटी दे दी जाएगी, उसकी रैंक ज़्यादा अच्छी दे दी जाएगी, ठीक है, मतलब उसको अच्छा रैंक दे दिया जाएगा, मतलब ग्रेटर रैंक। तो ये एट्थ पॉइंट हो गया। मान लेते हैं यहाँ पर भी इक्वल हो गया दोनों का, तब नाइन्थ पॉइंट जो कि हो ही नहीं सकता कि दोनों का सेम हो जाए, और वो है एप्लीकेशन नंबर। तो जिसका एप्लीकेशन नंबर क्या हो, स्मॉल हो, ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर, मतलब असेंडिंग क्या होता है, मिनिमम टू मैक्सिमम, तो जिसका एप्लीकेशन नंबर स्मॉल होगा उसको प्रायोरिटी दे दी जाएगी। ओके, तो आप कोशिश करिए कि आपका फॉर्म आप जल्दी से भर दें, क्योंकि अगर आप पहले भरेंगे फॉर्म तो आपको एप्लीकेशन नंबर आपका लेस वैल्यू का, न्यूमेरिकल लेस वैल्यू का आपको एप्लीकेशन नंबर मिलने वाला है। तो I hope आपको ये टाई वाला सिचुएशन क्लियर हो गया। अब देखिए पेज नंबर 11 पर ये जो पॉइंट टू दे रखा है, ये क्या बोल रहा है, it has been decided to provide choices in one section of each subject of paper one and part one of paper two A and two B. चलिए, तो बीई बीटेक वालों के स्टूडेंट्स के लिए हम बात करें तो देखिए दो आपके आ, सेक्शन है। ओके, दो सेक्शन है यहाँ पर पेपर वन में बीई बीटेक के स्टूडेंट्स के लिए। तो यहाँ पर जो दो सेक्शन है, तो इन दोनों सेक्शन में से एक सेक्शन में, जो कि अभी मैंने आपको बताया था कि सेक्शन बी जिसमें 10 क्वेश्चन आ रहे हैं आपके न्यूमेरिकल या फिर इंटीजर टाइप के, तो इसमें आपको चॉइसेस दी जा रही हैं। ओके, तो ये जो चॉइसेस हैं ये क्यों दी जा रही है, क्योंकि जब आप स्टेट बोर्ड्स में जाएँगे या फिर डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स की बात करें या फिर सीबीएसई की भी बात कर लें, तो किसी को भी अगर आप देखेंगे तो कुछ सिलेबस हो सकता है कि वहाँ पर रिड्यूस हो रहा हो। ओके, तो ये जो रिडक्शन हुआ है सिलेबस में, ये ऐसा ना हो कि आपको कोई भी आपके क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने में आ, आपका ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट हो, इसलिए वहाँ पर आपको क्या मिल रहा है, चॉइस मिल रहा है। तो देखा आपने कि 10 में से 5 आपको अटेम्प्ट करना है, तो आपको 25 एंड 25 हर सेक्शन, हर सब्जेक्ट में आपको अटेम्प्ट करना है, मतलब 75 आपको टोटल क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है। चलिए इसके बाद देखते हैं एलिजिबिलिटी एंड क्वालिफिकेशंस। तो सबसे पहले देखते हैं इसमें 4.1 एज लिमिट। ओके, तो देखिए एज लिमिट कुछ भी नहीं है, मतलब आप किसी भी एज के हो आप अप्लाई कर सकते हैं। बट कंडीशन क्या है कि ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास या फिर इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन 2020 या फिर 2021, ओके, या फिर जो अभी अपेयर हो रहे हैं 2022 में, ठीक है, वो ही ऐसे स्टूडेंट्स ही यहाँ एप्लीकेशन अप्लाई कर सकते हैं। बट साथ में यहाँ पर एक बात और कही गई है कि हो सकता है कि किसी पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट का रिक्वायरमेंट हो सकता है कि वो इंस्टीट्यूट पर्टिकुलर एज के स्टूडेंट्स को ही वहाँ पर अप्लाई या अपने कोर्सेज में एनरोल करता हो। बट एनटीए की तरफ से जब आप इस एग्जाम में बैठ रहे हैं तो वहाँ पर कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है with respect to age. But आपको याद रखना है आप 2020 या 2021 या फिर आप 2022 में आपका क्लास 12 या फिर इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन को आप दे रहे हो या दे चुके हो। Then आप लिस्ट ऑफ क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन देख सकते हैं अकॉर्डिंग टू जो भी आपका बोर्ड है अकॉर्डिंगली आप देख सकते हैं। Then इसके बाद में है स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी। तो देखिए आपने क्लास ट्वेल्थ क्लास ट्वेल्थ आपने जो एग्ज़ाम दिया है या फिर अभी आप देंगे, तो आपने कौन से स्टेट से आपने वो एग्ज़ाम दिया है वही होगा आपका स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी।
ओके, तो इन सम केस हो सकता है कि आपका नेटिव प्लेस हो डिफरेंट और आपका जो स्कूल था जो आपने जहाँ से एग्जामिनेशन दिया वो हो सकता है डिफरेंट। तो आपको नेटिव प्लेस नहीं लिखना है, अगर डिफरेंट है तो आपको किसको लिखना है, जहाँ से आपने ट्वेल्थ दिया है उस जगह को आपको स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी रखना है। अब ऐसे बच्चे जिन्होंने इम्प्रूवमेंट एग्जाम दिया है तो ऐसे बच्चों के लिए क्या पॉइंट है कि हो सकता है कि आपने क्लास ट्वेल्थ आपका किसी दूसरे स्टेट से दिया हो फर्स्ट अटेम्प्ट में, then आपने इम्प्रूवमेंट एग्जाम दूसरे स्टेट से दिया हो, तो ऐसी कंडीशन में भी जो आप पहला अटेम्प्ट आपने दिया था, मतलब जो डायरेक्टली आपने विदाउट इम्प्रूवमेंट वाला अटेम्प्ट दिया था, उसका जो भी स्टेट था वही होगा आपका स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी। अब देख सकते हैं यहाँ पर ये जो बॉक्स है यहाँ पर इसमें सब्जेक्ट कॉम्बिनेशंस जो कि आपको क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन के लिए चाहिए रहेंगी, है ना। तो सबसे पहले है बीई बीटेक। तो बीई बीटेक के लिए आपको पास करना पड़ेगा क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन, मतलब आपका जो क्लास ट्वेल्थ है या फिर इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन, इसमें आपको फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स कंपलसरी होना चाहिए। Then along with that physics और मैथमेटिक्स के साथ में आपके पास में और क्या-क्या सब्जेक्ट ऑप्शन में है, chemistry, biotechnology, biology, technical, vocational subjects, ठीक है। अब बी आर्किटेक्चर के लिए अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, तो pass, you should have passed qualifying examination with mathematics, physics and chemistry. वहीं पर बी प्लानिंग के लिए अगर देखें तो you should have passed qualifying examination with mathematics, at least mathematics. चलिए अब ये रहा आपके सामने list of examination cities for JEE Mains 2022 और यहाँ पर इनके सिटी कोड्स भी आपको मेंशन्ड है राइट मोस्ट कॉलम में। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रहा आपका लिस्ट। ओके, तो बिहार के लिए बी आर रहेगा शुरू में, इसी तरह से Chhattisgarh C G, for Delhi it is D, for Goa G, Gujarat G J.
ओके, तो आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। तो देखिए हमने इंफॉर्मेशन बुलेटिन के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लिए हैं। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अभी मैंने आपको आपके स्कैंड फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर के डिटेल्स बताए थे, ये अगेन आप एक बार देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि आप जब ये application form सबमिट करने से पहले आप आपके फोटोग्राफ को और सिग्नेचर जो आप अपलोड करेंगे स्कैंड स्कैंड कॉपीज, तो यहाँ पर आप एक बार और अच्छे से देख लें कि क्या वो फोटो कहीं ब्लर तो नहीं है, ओके, या फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि वो विजिबल ना हो। तो अगर ऐसा है तो आप सबमिट करने से पहले फिर से आप वापस से अपलोड करिए। अदरवाइज क्या होगा कि जो आपका एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट हो जाएगा और आपको करेक्शन करने का भी कोई भी चांस आपको नहीं मिलेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि आप सबमिट करने से पहले एप्लीकेशन को आपके फोटोग्राफ या फिर आपके सिग्नेचर को जो भी आप विजुअलाइज कर रहे हैं बहुत अच्छे से ध्यान से देख लें। चलिए अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है अबाउट पासवर्ड। ओके, जो भी आप पासवर्ड रखेंगे, because इसी पासवर्ड के थ्रू आप फ्यूचर में वापस से आपके एप्लीकेशन नंबर पर क्या कर सकते हैं, लॉग इन कर पाएंगे। Okay, so during first point देखते हैं, during online form filling the candidate will be required to choose password and security question and its answer. Okay, बहुत केयरफुली आपको ये सिलेक्ट करना है। Candidate is advised to record or remember their password for all future logins. Okay, record का मतलब क्या, आप कहीं अपने किसी पेपर पर लिख लें। ओके, then second point क्या बोल रहे हैं, for subsequent logins candidate will be able to log in directly with their respective system generated application number and chosen password. Okay, तो जैसा भी मैंने आपको बताया कि इन फ्यूचर आपको ये जो एप्लीकेशन नंबर है और आप जो पासवर्ड बना रहे हैं इसके थ्रू ही आप फ्यूचर में लॉग इन कर पाएंगे। तो आपको इसको याद रखना है और रिकॉर्ड रख लें, मतलब कहीं पर आप लिख लें सेफली और आप इसको प्राइवेट रखें ना, किसी से शेयर ना करें। थर्ड पॉइंट क्या है, candidates is advise not to disclose. Okay, यही सेम पॉइंट है। Then fourth है, candidate can change his or her password after login if desired. Okay, then candidate should remember to log out at the end of their session. ठीक है, प्राइवेसी के कारण। Then password के डिटेल्स, कैसे आपको पासवर्ड बनाना है, तो देखिए फर्स्ट पॉइंट, पासवर्ड का जो लेंथ है वो कितना हो सकता है, eight to thirteen characters. Then password must have at least one upper case alphabet. Upper case means capital letter होना चाहिए। Then आपका लोअर केस भी होना चाहिए एटलीस्ट वन। Then आपका password must have at least one numeric value zero to nine. Okay, then आपका password must have at least one special character. Okay, ये आपको एग्जाम्पल के लिए बता रखे हैं स्पेशल कैरेक्टर्स, और वैसे भी I hope आपको ये सारे special characters and upper lower case already पता होंगे। चलिए इसके बाद में सेवंथ पॉइंट क्या बता रहा है आपको कि आप पासवर्ड को रीसेट कैसे कर सकते हैं। तो अगर आप रीसेट करना चाहते हैं पासवर्ड को तो आपका जो भी सिक्योरिटी क्वेश्चन था उसका आपको रिक्वायरमेंट होगा, वो आपको पता होना चाहिए। वेरिफिकेशन कोड आएगा आपको मोबाइल पर और आपके ईमेल पर रीसेट लिंक आएगा। एंड then आपका जो कंफर्मेशन पेज आएगा लास्ट में, उसका आप एप्लीकेशन नंबर नोट कर लेंगे ऑन सेफ साइड। ओके, चलिए इसके बाद में आपको ये जो टिक है, ओके, I have, okay, जो चेक बॉक्स है, I have downloaded the information bulletin of JEE main, read and understood all the instructions. Okay, इसको क्या कर देना है आपको, टिक कर देना है एंड then click कर देना है टू प्रोसीड। इसके बाद में ये आपका ओपन हो जाएगा पेज। तो यहाँ पर आपको आपके कैंडिडेट्स नेम है ना, इसको आपको लिख देना है। और ये जो आपका कैंडिडेट नेम लिखेंगे आप, ये सेम होना चाहिए as that of your twelfth name. Twelfth class का जो भी आपका मार्कशीट है उसमें जो भी आपका नाम है सेम स्पेलिंग यहाँ पर होना चाहिए। इसके बाद में आपको फिल करना है फादर्स नेम। तो अगेन फादर्स नेम भी आपका जो आपकी क्लास ट्वेल्थ के मार्कशीट में है या फिर इक्विवेलेंट क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन के मार्कशीट में है, वही स्पेलिंग आपको यहाँ पर लिखना है इन फादर्स नेम। और देखिए यहाँ पर जब आप फादर्स नेम लिख रहे हैं तो आपको प्रीफिक्स या टाइटल नहीं लगाना है, जैसे doctor, mister, Shri, sir etcetera. Similarly आप मदर्स नेम लिख देंगे जैसा कि आपका क्लास ट्वेल्थ या इक्विवेलेंट क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन के डिग्री या फिर मार्कशीट में मेंशन्ड है। इसके बाद में आप कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ लिख देंगे। ओके, और ये जो डेट ऑफ बर्थ आप लिखेंगे ये सेम लिखना है आपको जैसा आपका क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट में है। ओके, इसके बाद में जेंडर। Now gender के बाद में आपको जो भी आपका आइडेंटिटी कार्ड आप ले जाएँगे वो कौन सा ले जाएँगे उसका detail, PAN card, school ID card, passport, voter ID, ration card है ना, बैंक पासबुक विथ फोटोग्राफ या फिर ड्राइविंग लाइसेंस, ठीक है, या फिर कोई other valid government identity with photograph.
Then आपका आइडेंटिटी टाइप के बाद में आपको उसका आइडेंटिफिकेशन नंबर डालना है। आफ्टर that आपको एंटर करना है present address. Okay, present address मतलब जहाँ पर आप अभी रह रहे हैं, हो सकता है कि आपका परमानेंट एड्रेस डिफरेंट हो। इसके बाद में आपको एंटर करना है आपका परमानेंट एड्रेस, और अगर आपका टेम्प, जो प्रेजेंट एड्रेस है और परमानेंट एड्रेस है अगर वो सेम है तो ये जो चेक बॉक्स आपको दे रखा है इस चेक बॉक्स को आप टिक कर देंगे तो ऑटोमेटिकली जो भी आपने एड्रेस ऊपर डाला है वही वापस से यहाँ पर आ जाएगा। Now after this आपको पासवर्ड आपका चूज करना है, जो कि रूल्स क्या देखे थे हमने, 8 टू 13 कैरेक्टर्स का होगा और उसमें एक अपर केस, एक lower case and one numerical at least होना चाहिए और स्पेशल कैरेक्टर्स भी एटलीस्ट प्रेजेंट होना चाहिए। एंड आफ्टर that आपको ये जो सिक्योरिटी पिन है इसको एंटर कर देना है, जो कि आप देख सकते हैं बॉक्स में स्पेस प्रोवाइडेड है। अब देखिए ये सारे जब आप डिटेल्स भर देंगे तो आपको ये पॉपअप जो भी मैसेज है ये आएगा। तो देखिए इसके बाद में ये आपका रिव्यू पेज आ जाएगा, जिसमें आपने प्रीवियस पेज में जो भी डिटेल्स फिल करे थे वो एक बार आपको फिर से चेक करने का मौका मिल जाएगा। तो देखिए अब अगर आपने सब कुछ चेक कर लिया है, वेरीफाई कर लिया है, तो अब आप ये जो बॉक्स है चेक बॉक्स, इनको आप मार्क कर दीजिए। ओके, एंड आफ्टर that आप I agree पर इसको टिक कर दीजिए and then submit and send OTP पर आप क्लिक कर दीजिए एंड यहाँ पर यस, then आपको 6 डिजिट का ओटीपी आएगा आपके मोबाइल पर। सो आपको ओटीपी एंटर करने के बाद में सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक कर देना है। तो देखिए हमने कहा था कि हमारा टोटल 3 स्टेजेस होंगे, तो 3 स्टेज में से फर्स्ट स्टेज हमारा कंप्लीट हो चुका है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म। अभी 2 स्टेज और बचे हैं, कौन-कौन से, application form and fee payment. अब देखिए यहाँ पर ये आपका एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो चुका है, ये देख सकते हो आप, एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो चुका है। तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद में हम क्लिक कर देंगे कंप्लीट application form पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स हम ऑलरेडी भर चुके हैं, तो यहाँ पर ग्रीन है, कंप्लीटेड है। देन पर्सनल डिटेल्स इनकम्प्लीट है। ओके, तो अब हम यहाँ पर जो लेफ्ट मोस्ट साइड है, ओके, लेफ्ट मोस्ट साइड में एप्लीकेशन फॉर्म्स स्टेप्स, इसमें हम पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक कर देंगे।
तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे डिटेल्स हम ऑलरेडी भर चुके थे, बट कुछ जो कि कुछ डिटेल्स जो कि अभी तक हमसे पूछी भी नहीं गई थी, तो वो अब यहाँ पर हमको फिलअप करना है। जैसे नेशनलिटी या फिर state union territory from where we have passed twelfth और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन, ठीक है। Then आपका कैटेगरी, कौन सा कैटेगरी है, general, S C, S T, okay okay. इसके बाद में आप पीडब्ल्यूडी हैं, पर्सन विद डिसेबिलिटी, यस और नो, इसको आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। और आप 40% से ज़्यादा होंगे तभी आप इसका एडवांटेज ले पाएंगे। इसके बाद में आपको बताना है are you diabetic, place of residence, okay, place of residence means urban या फिर रूरल होगा आपका। Then annual family income, okay, किस रेंज में आ रही है आपकी एनुअल फैमिली इनकम, ये आपको फिल करना है। इसके बाद में आपको मोड ऑफ प्रिपरेशन, आपने कैसे तैयारी की है, तो self study, individual tuition, online coaching, है ना, ये सारे ऑप्शन आप देख सकते हैं। Then आपको सिलेक्ट करना है medium of school in qualifying examination, मतलब आपका ट्वेल्थ जो है, ओके, यहाँ पर ये सारे ऑप्शन यहाँ पर है आपके पास में, इसमें से किसी एक को सिलेक्ट कर लेना है। सारे डिटेल्स भरने के बाद में आपको सिक्योरिटी पिन यहाँ पर एंटर कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर सिक्योरिटी पिन को एंटर कर दिया है। अब यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट इसको हम क्लिक कर देंगे। सो यस, ओके। इसके बाद में आपसे पूछेंगे do you have Aadhaar number, so you have to select yes और नो। इसके बाद में आपको सिलेक्ट कर लेना है एग्जाम एंड सेंटर डिटेल्स के लिए, तो apply for, so paper one BE B tech, so आपको सेशन वन ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो गया यहाँ पर। इसके बाद में क्वेश्चन पेपर मीडियम, इसके बाद आप देख सकते हैं मैंने exam state, cities first choice, second choice and third choice ये फिल कर दिया है। आप भी अपने अकॉर्डिंगली इसको फिल कर दें। ओके, इसके बाद में आपको फिल करना है father, guardian's occupation, qualification, then mother's occupation, qualification. Okay, तो ये सारे डिटेल्स भरने के बाद में आपको यहाँ पर ये जो सिक्योरिटी पिन है इसको फिल कर देना है। Okay, so security pin enter करने के बाद में आपको सेव एंड नेक्स्ट इसको क्लिक कर देना है। ओके, तो आप लेफ्ट मोस्ट साइड देख सकते हैं, हमने अभी तक contact details, personal details, Aadhaar details and exam and centre details, okay, ये सब भर दिया है। अब ये हमारा क्वालिफिकेशन डिटेल्स, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें किस सीक्वेंस में फिल करना है। पहले टेंथ और इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन डिटेल्स डालना है, आफ्टर that twelfth और इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन डिटेल्स डालना है। इसके बाद में हम डालेंगे सिक्योरिटी पिन।
ओके, तो देखिए यहाँ पर ये एजुकेशन डिटेल्स टेंथ और इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन डिटेल्स भर देंगे आप। ओके, इस तरह से। देन इसके बाद में आपको ट्वेल्थ की डिटेल्स भर देना है। ओके, देन इसके बाद में ये आपको सिक्योरिटी पिन एंटर कर देना है and then save and next. Yes, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लेफ्ट मोस्ट साइड में अब हमारे पास में additional details, documents upload and final submit, ये सारी चीजें अभी बची हुई हैं। तो देख सकते हो आप एडिशनल डिटेल्स में आर यू ट्विन नो भर दिया मैंने, सिक्योरिटी पिन एंटर कर दिया, then save and next, yes. Okay, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो मैंने फोटोज़ अपलोड करे हैं, है ना, इसको सिलेक्ट किया है मैंने फोटोज़ को, एक सिग्नेचर है, देन आपका फोटोग्राफ है, देन इसके बाद में आपको क्या करना है, अपलोड पर क्लिक करना है। ओके, इसके बाद में आपको सिलेक्ट करना है final submit, left most side आप देख सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, इसके बाद में आपको नेक्स्ट स्टेप क्या रहेगा आपका फाइनल सबमिट। ओके, तो उम्मीद करता हूं आपको क्लियर हुआ किस तरह से आपको application form को फिल करना है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो please like, share with your friends and subscribe to my channel. इसके अलावा अगर आपको कोई और डाउट है रिगार्डिंग दिस application form तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। So thank you for watching, all the best for your JEE mains exam.